आजकल बहुत सारे amazon सेलर्स की मुझे ईमेल आती है, कमेंट आता है कि उनकी सेल्स एक पार्टिकुलर फिगर के ऊपर नहीं जा पाती है। अगर उनकी दिन भर की सेल बीस हज़ार रुपये होती है तो कभी भी वो बीस से चालीस या पचास हज़ार नहीं जा पाती है, चाहे वो कुछ भी कर ले। इवन बीस हज़ार पूरा होने में भी कई बार नहीं हो पाता है और सेल्स बारह हज़ार पंद्रह हज़ार पे पर डे स्टक कर जा रही हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? क्या इसके पीछे कोई लॉजिक है? क्या आपके हाथ में एज अ सेलर कोई कंट्रोल है या ट्रिगर है जिससे आप इस चीज़ को आगे ले जा पाओ और अपनी सेल को बीस से चालीस हज़ार पहुंचा पाओ? जी हाँ, बिल्कुल है। कैसे किया जाता है ये सारी चीज़ें, किस हद तक ये पॉसिबल है, मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूं। अगर आप इसको देखते हैं और समझते हैं तो आप amazon की इस पॉलिसी के बारे में समझ पाएंगे और ये जो लिमिट है या थ्रेशोल्ड है ये कैसे कम और ज़्यादा होता है और कौन करता है ये भी आप जान पाएंगे और मे बी आप अपनी लिमिट्स को इंक्रीज करा पाएँ या कर पाएँ। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। इस टर्मिनोलॉजी को बोला जाता है amazon sales velocity. ये amazon की एक इंटरनल पॉलिसी है जो आप गूगल करेंगे या amazon सेलर सेंट्रल में सर्च करेंगे तो इस पॉलिसी का डिटेल आपको मिल जाएगा। बहुत सारे इंटरनेट पे आर्टिकल मिल जाएंगे जहां पे इस पॉलिसी के बारे में लिखा गया है और कैसे ये काम करती है या इसको कैसे इंक्रीज या डिक्रीज होता है, ये सब कुछ मेंशन किया गया है। देखिए, अगर आपने amazon पे बहुत टाइम से सेल किया है तो आपने देखा होगा कि आपकी सेल्स एक फिगर, एक राउंड फिगर के अबाउट ही रहती है। अगर आप पर डे तीस हजार रुपए बेचते हैं तो आपकी सेल बीस, पच्चीस, तीस या कभी-कभी पैंतीस, इससे ज़्यादा रेयरेस्ट रेयर चांस है, मतलब एक परसेंट चांस है कि आप इसके ऊपर चले जाओ। ऐसा क्यों होता है? क्या amazon के कस्टमर्स फिक्स हैं कि आपकी सेल्स यहीं तक होगी, उसके बाद कस्टमर्स भाग जाते हैं? नहीं जी, ऐसा नहीं है। Amazon sales velocity ये एक ऐसी पॉलिसी है amazon की जहां पे हर अट्ठाईस दिन के अंतराल पे, अट्ठाईस डेज के इंटरवल पे आपके अकाउंट को इवेल्युएट किया जाता है कि आप किस लायक हैं, आपकी सेल्स बढ़ाई जाएं या घटाई जाएं। अगर आपने पिछले अट्ठाईस डेज में बढ़िया परफॉर्म किया है और बार-बार आपकी सेल आपकी वेलोसिटी को टच कर रही है, मतलब बीस हज़ार की वेलोसिटी है अगर पर डे और आपकी सेल अठारह बीस बाईस अठारह बीस बाईस पहुंच रही है और आप उस वेलोसिटी में आउटस्टैंडिंग परफॉर्म कर रहे हैं, आपने जो आइटम शिप किया है उसमें रिटर्न कम आया है, कंप्लेन कम आई है, अच्छे रिव्यूज गेन किए हैं और सेलर फीडबैक भी आपको मिला है, तो ज़्यादा चांसेज है कि amazon की इंटरनल टीम आपकी वेलोसिटी थोड़ी सी बढ़ा देगी, 10-20% अप कर देगी। लेकिन ये टोटली डिपेंड करता है amazon इंटरनल टीम के ऊपर कि वो किस तरीके से आपकी सेल्स वेलोसिटी को बढ़ाती है। मे बी अगर उसको लगता है कि अकाउंट अच्छा परफॉर्म कर रहा है, आपके आइटम्स में यूनिकनेस है जो amazon कस्टमर्स को पसंद आ रहे हैं, तो 20,000 की वेलोसिटी को 30,000 तक ले जा सकते हैं या इवन 20 को 50 1 लाख भी कर सकते हैं, बिलीव मी, मतलब इतना उछाल भी दिया जा सकता है। लेकिन ये टोटली डिपेंड करता है amazon की इंटरनल टीम के ऊपर। कहने का मतलब ये है कि ये कोई मैजिक नहीं है या कोई गॉड गिफ्ट नहीं है कि आपकी सेल 20,000 के ऊपर क्यों नहीं जा रही। ये जानबूझ के amazon एल्गोरिथम के द्वारा कराया जा रहा है या किया जा रहा है। और अगर आपके दिमाग में आ रहा हो कि यार ये कैसे किया जाता है, मतलब 20 के बाद हमारी सेल्स क्यों नहीं बढ़ती हैं, तो उसके पीछे लॉजिक काम करता है शैडो सप्रेशन का। अब देखिए amazon sales velocity ये एक कह सकते हैं कि पॉइंट है जिसके आगे आपको नहीं बढ़ने दिया जाता। amazon कहता है कि मैं ऐसा इसलिए करता हूं जिससे हमारे कस्टमर्स का जो एक्सपीरियंस है वो एक्सीलेंट बना रहे। क्यों? क्योंकि अगर आप पर डे 20 ऑर्डर प्रोसेस करते हैं और अचानक से आपके 200 ऑर्डर या 500 ऑर्डर एक दिन में आ गए, तो ना आपके पास कार्टून होंगे उनको पैक करने के लिए, ना तो टेप होगा और ना ही इतने टीम मेंबर होंगे कि आप टाइमली उन सारे ऑर्डर्स को शिप कर पाओ। तो अल्टीमेटली कि, किसका एक्सपीरियंस खराब हुआ? कस्टमर्स का खराब हुआ। और amazon कस्टमर ओरिएंटेड मार्केट है, वो सिर्फ और सिर्फ कस्टमर की सुनता है, सेलर्स की वो शायद 1% भी नहीं सुनता है, तो आपकी उसमें कुछ भी नहीं सुनी जाएगी। इसी कस्टमर एक्सेलेंसी को मेंटेन करने के लिए सेल्स वेलोसिटी को लगा दिया जाता है कि अगर आपके पर डे 30 यूनिट सेल होते हैं तो आपकी पर डे 30 यूनिट मतलब 25, 30, 35 हो सकती है, 10-20% का वेरिएशन हो सकता है, जनरली कम ही रहता है, ज़्यादा बहुत रेयरेस्ट केस में पहुंचता है। तो ये इसीलिए किया जा रहा है। और जिस दौरान आपकी वेलोसिटी बार-बार हिट होती है उसके बाद आपकी लिस्टिंग्स की विजिबिलिटी अचानक से बहुत ज़्यादा डाउन हो जाती है और वो बहुत कम कस्टमर्स को दिखती है। इसीलिए आपने देखा होगा कि amazon इंडिया पे या amazon यूएसए पे पता लगा दोपहर के 12 बजे तक आपके 12,000 15,000 की सेल हो गई। अब आपको लगा कि यार आज तो 15,000 दोपहर तक हमने बेच लिया तो रात तक तो 40 हो जाएगी, 30 हो जाएगी, लेकिन फिर सडनली आपने देखा कि अगले 10 घंटे आपके एक भी ऑर्डर नहीं आए, आप 15,000 पे ही रह गए। उसके बाद अगले 1-2 घंटे में 2-4 ऑर्डर आ गए और आप वहीं पहुंच गए 17-18 हज़ार।
अब आपको लगा कि यार ऐसे कैसे हो रहा है, मतलब एक दिन हो जाए चलो ठीक है, रोज रोज ऐसा होता है कि कभी सुबह ज़्यादा सेल हो जाती है उसके बाद कई घंटे ऑर्डर नहीं आते, कभी-कभी सुबह कई घंटे ऑर्डर नहीं आते और शाम को अचानक एक घंटे में बहुत सारे ऑर्डर्स आ जाते हैं। तो ये सारा गेम कहाँ से प्ले हो रहा है? बैकएंड से प्ले कर रहा है। और कौन कर रहा है? ये amazon की इंटरनल टीम प्ले कर रही है एल्गोरिथम की हेल्प से। मतलब आप ये कह सकते हैं कि बहुत आसानी से amazon की इंटरनल टीम थ्रू एल्गोरिथम आपकी विजिबिलिटी को मॉनिटर करती है और उसको कम या ज़्यादा करती रहती है। 28 डेज में उसको फ्लक्चुएट कराया जाता है उनकी तरफ से। उसके 28 डेज के दायरे में जो सेल्स आपकी थोड़ी कम ज़्यादा होती हैं वो सेल्स वेलोसिटी के आसपास रहती हैं, वो एल्गोरिथम में ऐसा ही सेट किया गया है। और जैसे ही वेलोसिटी आपकी हिट होगी, मैंने आपको बताया आपकी जो विजिबिलिटी है वो बहुत ज़्यादा डाउन हो जाती है, जिससे फिर आगे आप बढ़ ही नहीं पाते हैं। तो ये गेम है एक्चुअली, ये एक पॉलिसी है amazon की। अब इसको अगर आपको लगता हो कि यार मैं कैसे इसको बढ़ा पाऊंगा, तो इसको बढ़ाने के कुछ तरीके amazon ने बताए हैं। वो तरीके वही हैं कि आपको कैंपेन्स चलाने पड़ेंगे, डील्स में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, कूपन्स लगाने पड़ेंगे, जिससे आपकी सेल्स थोड़ी बढ़ें, थोड़ी विजिबिलिटी amazon आपकी बढ़ाएगा। क्योंकि जब आप कैंपेन्स चलाते हैं तो वो जो सेल्स कैंपेन से निकल के आती हैं उसका अलग ट्रैकिंग सिस्टम है amazon का। तो amazon ये ट्रैक करता है कि आपने amazon को कितना कमा के दिया, कितना आपने amazon को पैसे दिए हैं। तो उससे क्या होता है कि अगर आप प्रॉपर कैंपेन चलाते हैं, ऐड चलाते हैं, डील चलाते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं, तो इसमें आपकी वेलोसिटी आफ्टर 28 डेज कई बार amazon बढ़ा देता है। मतलब कहने का ये है कि amazon इसमें भी आपसे अर्निंग करता है कि अगर आपको अपनी वेलोसिटी बढ़ानी है तो आपको लगातार स्पॉन्सर्ड एड्स चलाने पड़ेंगे, स्पॉन्सर्ड कैंपेन चलाने पड़ेंगे। इसीलिए आपने देखा होगा जितने पुराने सेलर्स हैं वो कभी अपने कैंपेन को बंद नहीं करते हैं, भले ही उनका पर डे का बजट दो हज़ार रुपये है वो उसको पाँच सौ कर लें, पाँच सौ से ज़्यादा खर्च ना करें, बट वो कभी स्पॉन्सर्ड एड्स नहीं बंद करते हैं। क्यों? जैसे ही वो एड्स बंद करते हैं अगले कुछ दिनों में उनकी सेल्स कम होने लगती हैं। इसीलिए ये स्पॉन्सर्ड एड्स या कैंपेन एक ऐसा सिस्टम है जो आपकी वेलोसिटी को बढ़ा सकता है, बट कोई कंफर्मेशन नहीं है। इवन आप amazon से खुद भी रिक्वेस्ट नहीं कर सकते, केस रेज करेंगे कुछ भी रिप्लाई आपको नहीं मिलेगा कि हमारी सेल्स वेलोसिटी बढ़ा दीजिए। वहां से आपको यही रिप्लाई मिलेगा कि हम सेल्स वेलोसिटी मैनुअली खुद नहीं बढ़ा सकते हैं, ये प्रोएक्टिवली एल्गोरिथम से डिसाइड होता है या हमारी टीम डिसाइड करती है। मतलब आप खुद अगर केस रेज करके सेल्स वेलोसिटी को बढ़ाना चाहते हैं तो कोई सिस्टम नहीं है, यह amazon का खुद का इंटरनल सिस्टम है जो आपकी वेलोसिटी को कम या ज़्यादा करता है। और इस समय पिछले चार पांच महीनों से इंडिया में Amazon sales velocity को बहुत टाइटली फॉलो कर रहा है और ये देखा गया है कि उन्होंने कुछ सेलर्स को कैटेगराइज करके रखा है और उसी हिसाब से उनको वेलोसिटी दी जा रही है। अगर उनको वेलोसिटी तीस हजार रुपए की मिली है तो तीस हजार ही पहुंच जाए तो उनके लिए बड़ी बात है, उसके ऊपर वो नहीं जा पा रहे हैं। तो यही सिस्टम है amazon का जो आपकी सेल्स को एक पैरामीटर, एक पॉइंट के बाद आगे नहीं जाने देता है और आगे वो जा भी नहीं सकती, क्योंकि जैसे वो पैरामीटर के आसपास आप होते हैं या कई बार नहीं भी होते हैं, अचानक से एल्गोरिथम आपकी पूरी विजिबिलिटी को खत्म कर देता है कुछ घंटों के लिए। इसमें आपको बहुत कम ऑर्डर्स मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। फिर अचानक से आपकी विजिबिलिटी को बूस्ट मिलता है और कुछ प्रोडक्ट आपके टॉप पेजेस पे रैंक करने लगते हैं, तो फिर आपके कुछ ऑर्डर्स आ जाते हैं, फिर अचानक से कम हो जाता है। बात समझ रहे हैं ना? तो ये लॉजिक amazon पे काम करता है। काफ़ी हद तक अगर आप स्पॉन्सर एड्स या कैंपेन चलाते हैं, डील चलाते हैं, तो मे बी इसमें आपको थोड़ा इजाफा देखने को मिले और मे बी आपकी sales velocity after 28 days rolling cycle थोड़ी बढ़ा दी जाए, या मे बी अगर आपके प्रोडक्ट्स में दम है, amazon की टीम को लगता है कि ये प्रोडक्ट्स हमारे कस्टमर के लिए बहुत अच्छे हैं, तो आपकी वेलोसिटी को 5 गुना बढ़ा दिया जाए। ऐसा भी हुआ है बहुत सेलर के साथ में, मतलब आप 20,000 बेच रहे हैं, आपकी 1 लाख सेल होने लगे, बट उसके लिए मे बी amazon की तरफ से आपको फोन कॉल आए, वो सारी चीज़ें आपसे पूछें, बात करें, फिर उसके बाद आपकी विजिबिलिटी को बढ़ाया जाए। तो इस तरीके से ये amazon का पूरा सिस्टम काम करता है ecommerce business को ग्रो कराने के लिए। तो अगर आप इस सिस्टम में फिट बैठते हैं, जो बातें मैंने आपको बताई वो फॉलो करते हैं, तो मे बी amazon टीम या amazon की एल्गोरिथम से आपकी सेल्स वेलोसिटी को या ओवरऑल सेल्स को, ecommerce सेल्स को बढ़ा दिया जाए। इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.